Hello guys, welcome to Biosomes. आज हम बात करने वाले हैं आईवीएफ पर, यानी In Vitro Fertilization पर। क्या होता है In Vitro Fertilization, क्या-क्या प्रोसेस होती है, क्यों किया जाता है और इसके बेनिफिट्स क्या है, तो चलिए आज हम डिस्कस करते हैं। आईवीएफ एक कॉम्प्लेक्स सीरीज प्रोसीजर है जिसका यूज़ Fertilization के लिए किया जाता है। सरल शब्दों में कहा जाए तो In Vitro Fertilization एक ऐसी प्रोसेस है जिसमें Fertilization की प्रोसेस को नेचुरल फॉर्म में ना कराकर आर्टिफिशियल या कहा जाए कि लैब में कराया जाता है। Fertilization को पहले समझते हैं, then हमें पता चलेगा कि नेचुरल Fertilization क्या होता है और Artificial Fertilization क्या होता है। Fertilization वह मेथड है जिसमें दो गैमेट्स का आपस में फ्यूजन होता है और फ्यूजन के बाद zygote का फॉर्मेशन होता है। ये गैमेट मेल गैमेट और फीमेल गैमेट होते हैं, यानी कि स्पर्म और ovum के फ्यूजन से zygote का फॉर्मेशन होता है और ये zygote का बनना ही Fertilization कहलाता है। अब ये Fertilization की जो प्रोसेस होती है वो दो टाइप की होती है, एक होती है InternalFertilization और दूसरा होता है ExternalFertilization. InternalFertilization वह Fertilization है जिसमें zygote का फॉर्मेशन फीमेल बॉडी के अंदर हो और साथ में ही zygote का Embryo तक डेवलपमेंट होना पूरा फीमेल बॉडी के अंदर होता है। ये नॉर्मल सारे मैमल्स में पाया जाता है। वहीं जब हम ExternalFertilization की बात करते हैं तो इस तरह के Fertilization में जो Fertilization की प्रोसेस होती है या कहा जाए कि गैमेट्स का फ्यूजन होता है वो बॉडी के बाहर होता है, यानी कि फीमेल बॉडी या मेल बॉडी अपने अंदर zygote का फॉर्मेशन नहीं करवाते। ये मेनली एम्फीबियंस में होता है जिसमें फ्रॉग में ज़्यादातर दिखा गया है। फ्रॉग अपने ovum और स्पर्म को आपस में वाटर करंट के थ्रू फ्यूज़ करते हैं और यह प्रोसीजर ExternalFertilization कहलाता है। In Vitro Fertilization को इंटरनल और ExternalFertilization दोनों कहा जा सकता है क्योंकि इसमें फ्यूजन की प्रोसीजर बाहर होती है पर zygote का फॉर्मेशन होने के बाद Embryo का डेवलपमेंट वुमन के वॉर्म में होता है, तो यह पार्शियली ExternalFertilization में आता है। आईवीएफ का जो प्रोसीजर है Fertilization का वो लेबोरेटरी लेवल पे किया जाता है। In Vitro Fertilization की discovery 1969 में हुई थी और इसके रिजल्ट 1973 में दिखाई दिए। इंग्लैंड के दो साइंटिस्ट पैट्रिक स्टोपोई और रॉबर्ट एडवर्ड ने मिलकर इसकी discovery की थी और उन्होंने फर्स्ट बायोकेमिकली सर्जरी करके सबसे पहला आईवीएफ तैयार किया था।
आईवीएफ का यूज़ क्यों किया जाता है उसके कुछ रीजंस हैं। IVF प्रोसीजर में नेचुरल की जगह आर्टिफिशियली फ्यूजन कराया जाता है और फ्यूजन के बाद बने हुए Embryo को मदर के वॉम में यानी वुमेन के वॉम में शिफ्ट कर दिया जाता है। अब इसके पीछे कुछ कारण थे जिसलिए इसका यूज़ होने लगा। पहला होता है स्टेराइल, यानी कि मेल पार्टनर या फीमेल पार्टनर में से यदि कोई स्टेराइल है तो वह अपने बेबी के लिए IVF प्रोसीजर का यूज़ करते हैं। इसमें spermdonor और ovum डोनर दोनों आते हैं। यदि फीमेल स्टेराइल है तो वह ovum डोनेट वाला यूज़ करती हैं और यदि मेल स्टेराइल है तो वह स्पर्म जो डोनेटेड होते हैं उनका यूज़ करते हैं। दूसरा मेन Reason होता है यदि वह नेचुरल तरीके से कंसीव करने में कैपेबल नहीं है, यानी कि फीमेल के पास वो कैपेबिलिटी नहीं है कि वो नेचुरल तरीके से कंसीव करे, तब वह आईवीएफ करवाते हैं। साथ में इसके साथ एक और टर्म आती है जिसे कहते हैं surrogacy, यानी कि IVF प्रोसीजर द्वारा किसी और लेडी के वॉम में उनके बेबी का ट्रांसफ़र होना, वो कहलाता है surrogacy. उस पर हाल ही में एक मूवी बनी है मिमी, जो कि surrogate पर ही बनी हुई है। तीसरा मेन कंडीशन होता है यदि मेल या फीमेल में से किसी की फैमिली में हेरिडेटरी या जेनेटिक कोई डिसऑर्डर हो तो उसे कम करने के लिए या उसे ख़त्म करने के लिए इस प्रोसीजर का यूज़ किया जाता है, ताकि वह अपने चाइल्ड में उस जेनेटिक डिसऑर्डर को नहीं लाए। लास्ट वन होता है एक एज फैक्टर भी होता है। एक एज के साथ ovum फॉर्मेशन और स्पर्म फॉर्मेशन या कहा जाए स्पर्म काउंट और ovum काउंट कम हो जाता है, जिसकी वजह से इन्हें आर्टिफिशियली इंसेमिनेशन या In Vitro Fertilization करवाना पड़ता है। फीमेल एग्स का और मेल स्पर्म का फ्यूज होना ही zygote का फॉर्मेशन कराता है। इसमें साथ ही में उनके जेनेटिक मटेरियल का भी ट्रांसफ़र होता है, इसीलिए ऑलमोस्ट बेबी अपने पेरेंट्स की तरह दिखाई देते हैं। आईवीएफ की बात की जाए तो यह एक असिस्ट रिप्रोडक्टिव टेक्नोलॉजी है जिसमें फीमेल एग को आउटसाइड फर्टिलाइज कराकर फिर फीमेल बॉडी में ट्रांसफ़र किया जाता है। आईवीएफ एक स्पेशल मेडिकल टेक्निक है जो कि फीमेल को कंसीव कराने में हेल्प करती है। ये प्रोसीजर एक्सपेंसिव होती है, साथ ही इसमें हार्मोनल एक्सचेंज भी होते हैं। In Vitro Fertilization प्रोसेस को कंप्लीट करने के लिए पांच Steps को फॉलो करना होता है। वो Steps होती हैं, पहली है stimulation यानी कि Superovulation, सेकंड है एग रिट्रीवल, थर्ड है fertilization, फोर्थ है Embryoculture और फिफ्थ वन आती है embryotransfer.
stimulation या सुपर ओवुलेशन। इस प्रोसीजर में कुछ मेडिसिन या फर्टिलिटी ड्रग देकर वुमेन में egg के प्रोडक्शन को बूस्ट किया जाता है। ये बात तो आप सभी जानते हैं कि फीमेल की बॉडी अल्टरनेटिव मंथ में एक ही ovary से ovum का फॉर्मेशन करती है और मेनली एक ही ovum का फॉर्मेशन एक बार में होता है। बट इस ड्रग और मेडिसिन से उनकी बॉडी में दोनों ovary में ovum का फॉर्मेशन बढ़ जाता है, एक से ज़्यादा ovum प्रोड्यूस होते हैं। इस प्रोसीजर के दौरान वुमन को रेगुलरली टेस्ट कराने होते हैं, यानी कि रेगुलरली अल्ट्रासाउंड करवाना होता है, जिससे यह पता चल सके कि ovary में प्रॉपर फॉर्मेशन ovum का हो रहा है या नहीं। Ovary में ब्लड टेस्ट करके हार्मोन्स का लेवल चेक किया जाता है, यानी जितने ज़्यादा हार्मोन का प्रोडक्शन होगा ovum का फॉर्मेशन उतनी ही ज़्यादा जल्दी होगा। नेक्स्ट स्टेप होती है egg रेट्रीवल, या कहा जाए कि ट्रांसफ़र ऑफ egg. इस प्रोसीजर में एक माइनर सर्जरी होती है जिसे फॉलिकल एस्पिरेशन कहा जाता है। इस सर्जरी से जो egg है उसे फीमेल की बॉडी से रिमूव कर लिया जाता है, यानी कि इस प्रोसीजर में फीमेल की बॉडी से egg को निकाल लिया जाता है। अब ये जो प्रोसीजर होती है इसमें हायर मेडिकेशन दिया जाता है ताकि फीमेल को ज़्यादा पेन ना हो, यानी कि most of the pain killers दी जाती है, क्योंकि इस प्रोसीजर में अल्ट्रासाउंड इमेज का यूज़ करके एक थिन निडल द्वारा vagina से ovum को, यानी ovary से ovum को निकाला जाता है। और निडल जो होती है वो सक्शन बेस्ड होती है, यानी कि वो सक करने की कैपेसिटी होती है, जिसके कारण वह ovum को यानी egg को आसानी से पुल कर लेती है और अलग कर देती है। यह प्रोसीजर बार बार रिपीट की जाती है, मीन्स यानी कि एक ही ovary से एक ही बार में सारे ovum नहीं निकलते, इसीलिए कुछ टाइम के लिए इसे रिपीट करना ज़रूरी होता है। और स्टिमुलेटर देने की वजह से एक से ज़्यादा ovum का फॉर्मेशन ovary में होता है, साथ ही दोनों ovary में ovum का फॉर्मेशन होता है, इसलिए सारे ओवम्स को आइसोलेट कर लिया जाता है। यदि फीमेल कैपेबल नहीं है ovum के प्रोडक्शन करने के लिए, यानी कि वो egg का प्रोडक्शन नहीं कर पाती, तो अदर फीमेल के egg लिए जाते हैं, जिसे डोनर एग्स कहा जाता है और उस फीमेल को डोनर फीमेल कहा जाता है। नेक्स्ट स्टेप होती है इंसेमिनेशन एंड Fertilization.
अब फीमेल के आइसोलेट ovum को फर्टिलाइज़ करना ज़रूरी होता है, यानी कि उन ओवम्स को एक प्लेट में या एक कलेक्शन ट्यूब में कलेक्ट कर लिया जाता है और उसे स्पर्म के थ्रू फर्टिलाइज़ कराया जाता है। अब यदि फीमेल के पार्टनर में कैपेबिलिटी नहीं है स्पर्म प्रोडक्शन की, तो दूसरा डोनर स्पर्म भी यूज़ किया जाता है और स्पर्म और ovum को आपस में फ्यूज़ कराया जाता है या कहा जाए कि फर्टिलाइज़ कराया जाता है और उससे zygote का फॉर्मेशन कराया जाता है। इसके लिए स्पर्म और ovum को एक साथ कलेक्ट कर लिया जाता है। स्पर्म और ovum को एक कलेक्टिंग चैम्बर में कलेक्ट कर लिया जाता है और उसे स्टोर किया जाता है। फिर स्पर्म को ovum के अंदर इंटर कराकर फर्टिलाइज़ कराया जाता है। यदि Fertilization के चांस लो होते हैं तो स्पर्म को डायरेक्टली इंटर करा दिया जाता है ovum में, इससे Fertilization के चांस ज़्यादा हो जाते हैं। इस प्रोसीजर को एक इंजेक्शन के थ्रू कराया जाता है जिसे स्पर्म इंजेक्शन कहा जाता है या Introcytoplasmicsperminjection कहा जाता है। इसमें एक एक साथ कई सारे स्पर्म जब कलेक्टिंग ट्यूब में ovum को कलेक्ट करते हैं और स्पर्म को कलेक्ट करते हैं तो एक साथ कई स्पर्म्स को पेनिट्रेशन के लिए छोड़ा जाता है, क्योंकि बहुत सारों में से कोई एक या दो ही स्पर्म ऐसे कैपेबल होते हैं जो ovum को फर्टिलाइज़ कर सके। ये पूरी प्रोसीजर इंसेमिनेशन और Fertilization कहलाती है। Embryoculture, यह एक स्पेशल मेन और रिस्पॉन्सिबिलिटी वाली स्टेप होती है, क्योंकि जहाँ In Vitro Fertilization होता है उस लैब में इस चीज़ का बहुत ज़्यादा ध्यान रखा जाता है कि Embryo का प्रॉपर डेवलपमेंट हो रहा है या नहीं। इसके लिए वह जो लैब स्टाफ होता है वो रेगुलर चेक करता है। zygote का फॉर्मेशन होने के बाद जब वह डिवाइड होना शुरू करता है तो वो Embryo का फॉर्म बना लेता है, यानी Embryo बना लेता है और फाइव डेज़ के Embryo में कई सारी सेल एक्टिविटी होना शुरू हो जाती है और वह कंटिन्यूसली डिवाइड करता है। और साथ ही वह जब Embryo कंप्लीट तैयार हो जाता है, यानी कुछ दिनों का होता है, पाँच से छः दिनों का, जब उसका ट्रांसफ़र फीमेल के वॉम में किया जाता है। इससे पहले उसे आसानी से कल्चर करना और उसे देख रेख करना यह बहुत कठिन काम होता है। साथ ही जब यदि किसी पार्टनर को जेनेटिक डिसऑर्डर हो तो उसका भी डायग्नोसिस इसी कल्चर यानी कि Embryoculture के दौरान ही किया जाता है, जिसमें कुछ ड्रग मेडिसिन या कुछ सर्जरी के थ्रू उनमें जो जेनेटिक डिसऑर्डर हैं उनका रिमूवल कर दिया जाता है या उनका ट्रांसफ़र कर दिया जाता है, जिसके द्वारा उस बच्चे में अपने पेरेंट्स के कोई भी डिसऑर्डर नहीं आते हैं।
लास्ट स्टेप होती है Embryotransfer. Embryo का फॉर्मेशन होने के बाद Embryo को फीमेल वोम में ट्रांसफ़र कर दिया जाता है। Fertilization की प्रोसेस कंप्लीट होने पर इस प्रोसीजर को किया जाता है। इस प्रोसेस में डॉक्टर एक थिन ट्यूब का यूज़ करते हैं जिसमें Embryo प्रेजेंट होता है और इस Embryo को फीमेल की vagina से यानी cervix के द्वारा उसके वॉम में पुट कर दिया जाता है। इसे इम्प्लांटेशन कहते हैं और इस इम्प्लांट वॉम में जो लाइनिंग होती है या जो वॉम होता है वहाँ पर बेबी ग्रोथ करना शुरू कर देता है, जिसे हम प्रेगनेंसी कहते हैं। जब Embryo का ट्रांसफ़र किया जाता है तो एक साथ एक या एक से ज़्यादा Embryo का भी ट्रांसफ़र किया जाता है, क्योंकि कई बार फीमेल की बॉडी उस Embryo को सपोर्ट नहीं कर पाती है और वो बेबी अबॉर्ट हो जाता है, इसलिए एक से ज़्यादा Embryo का ट्रांसफ़र कर दिया जाता है। कभी-कभी कुछ स्पेशल कंडीशंस में वुमन की जो एज होती है उसकी वजह से भी वोम में एक बेबी को कैरी करना भी मुश्किल हो जाता है, इसीलिए वह ऐसी मदर को या ऐसे फीमेल को ढूंढते हैं जो उनके बेबी को कैरी कर पाए, जिसे हम surrogate मदर कहते हैं। और surrogacy में IVF procedure का यूज़ किया जाता है, यानी कि केवल वॉम किसी अदर फीमेल का होता है बट ovum और स्पर्म उन मेल और फीमेल पार्टनर का होता है। कुछ Embryo ये जो ट्रांसफ़र नहीं हुए हैं उन्हें फ्रोज़न या स्टोर फॉर्म में रखा जाता है या फिर उन्हें किसी को डोनेट कर दिया जाता है या इम्प्लांट कर दिया जाता है, क्योंकि इन्हें लंबे टाइम तक नहीं रखा जा सकता। In Vitro Fertilization के एडवांटेजेस या उसके बेनिफिट्स। Testtubebaby भी एक In Vitro Fertilization की ही प्रोसेस है, यानी In Vitro Fertilization द्वारा ही Testtubebaby का भी फॉर्मेशन होता है। In Vitro Fertilization का बेनिफिट उन पेरेंट्स को ज़्यादा मिला जिनमें नेचुरल कंसीविंग कैपेसिटी या नेचुरल पेरेंट्स बनने की कैपेसिटी नहीं थी, और साथ ही उनमें से यदि कोई एक स्टेराइल था तो जिसके वजह से भी वह पेरेंट नहीं बन पा रहे थे। साथ ही कुछ जेनेटिक डिसऑर्डर यदि किसी की फैमिली में होते हैं तो उसका भी इसमें डायग्नोसिस किया जाता है। इन सारी चीज़ों का मेन बेनिफिट मिलता है। साथ ही यदि कोई मेल या फीमेल विदाउट अपने पार्टनर बेबी चाहता है, यानी कि यदि कोई फीमेल है उसे विदाउट मेल पार्टनर भी बेबी चाहिए तो वह आर्टिफिशियल इंसेमिनेशन द्वारा यानी कि IVF द्वारा प्रेग्नेंट हो सकती है। साथ ही यदि कोई मेल विदाउट अपनी फीमेल पार्टनर के बेबी चाहता है तो वह surrogate.
यानी वो सरोगेट मदर द्वारा अपने बेबी को लेकर पेरेंट बन सकता है। IVF procedure मोस्टली बेनिफिशियल होती है मोर एज वाले पर्सन्स के लिए भी, यानी कि ज़्यादा एज होने के कारण स्पर्म काउंट और ovum का फॉर्मेशन कम हो जाता है, इसलिए उनमें नेचुरल Fertilization नहीं हो पाता और इस प्रोसीजर द्वारा यानी In Vitro Fertilization द्वारा वह भी पेरेंट्स बन सकते हैं।